Chapter 16, Direct and Indirect Object निया, formation आपीचे, S एकले, Subject करता जेचे A, V एकले, Verb, Kriya पर I, O एकले, Indirect Object E, O एकले, Direct Object Direct and Indirect Object रसी दो आनकत्रों कर्म जेचे A, कर्मा, आपने जेचे दलाना यूट मा सिखी गया A The subject is a sentence, is the door of the action एकले वाक्ये नो करता सुवेचे Kriya नो करना जे खावान क्रिया होई चो कोई व्यक्ति द्वारा ठाई चो जे व्यक्ति द्वारा ठाई चे ए व्यक्ति ने शुक्ये वाक्ये नो करता क्ये वार चाइकन छे The word that receives the action done by the subject is called the object एले करता द्वारा ठेली Kriya मेड़ना शब्द ने शुक्ये चे आपे कर्म कहिए चीए I ate an apple मैं सब्फर्जन खादू तो यह क्रिया के थाईचे खावानी कोना दारा तो के मारा द्वारा मैं शुँ खादू तो जवा बढ़े के सब्फर्जन तो करता यह जे क्रिया का इस खावानी तो एना की तमने प्याव सब्द वड़ेचे खावानी खाजू पट्सु उप्टू तो के सब्फर्जन तो यह ताप पर यह सु बनीचे आपड़ेचे इना अबजेट ते लगे कर्म सम वग्स टेइट्ट्व अबजेक्ट्स अखो क्रिया पदेवा होई चे के जनी साथे बे अबजेक्ट बैक कर्म होई छे the first is the indirect object and the second is the direct object लेक कोई करिया पद होई जमा बैक कर्म होई छोगे एक डायक अने दीजो indirect object first is the direct object answers the questions who or what after the verb and is usually and inanimate thing लेक अडायक अबजेट छे एक माचा तो what ना प्रस्ण नो जवाब होई छे मोटे बागे शो होई जड वस्तु होई होई कोई पड वस्तु होई तो वस्तु एनों question एक अबजेक्ट होई जोखे direct object direct object इमाँ मोस्टी शो होई कोई पड वस्तु जा इंडायक अबजेक्ट answers the question to whom or for whom जा प्रस्ण नो जवाब होई छे माँ मोस्टी शो असे सिसर्वा नाम नो फस्तु होई जा तो कोई ना मने बार्था कही जवाब मने के तो the teacher तो the teacher शो बन्षें subject क्रिया कही ने चेमा कैवानी तो वर्ब कही चामा टॉड शिक्षचे माने शू कही शू थी प्रस्ण पुछो तो जा अब सो मन्षें के a story बार्था कही तो a story छें रहें शो बन्षें direct object शीक्ष के कौने बारता कही कौने शीक्ष का कही तो कÃ रजाने कही तो मिय एसे बंचे इंड़ारेक्ट अबजेट्ट सेज़न ensemble、 अमीघक आस्क्दल ज़िंग अक्केश्टन और अमीघक क्तां रीचक्षानोंता prototype that morning कॉणे, तेने प्रस्न पुछ्यो कॉणे, पुछ्यो कोणे, जवब सुमदे, कि अमी ते, तो अमी छे एस बंसे, subject, क्री आप के खायच आमा, पुछ्वानी, to ask the sample, अमी ते, तेने सु कुछ्यो, सु पुछ्यो, जवब सुमदशे, कि कि अ, यह नीचे एसु बनसे, indirect object And last one is, Nisha sang her friend a letter तो नीचा ये, तेनी सक्षी ने पत्र मोखले चे कोड तेनी सक्षी ने पत्र मोखले चे? तो कि नीचा, तो नीचा एसु बनसे, subject आमा क्रिया कहीं है, ये जो sand नो करवाली तो sand एसु बनसे, work नीचा, तेनी सक्षी ने सु मोखले चे? सु, तो एनो जवाब सुमट से, a letter तो एसु बनसे, direct object नीचा, कोने पत्र मोखले चे? कोने? तो जवाब सुमट से, her friend तो her friend एसु बनसे, indirect object sentence structure for such sentences is S plus V plus indirect object plus direct object जवाब वाब क्यों जचे? ये जमां बे कर्म होए, direct and indirect object तो एनी वाब के रखेना मोटा भगे के वे चे? तो पहला सु है मां subject होए, 25 वर प्लस होए, indirect object और 25 वर, direct object so now let's see exercise exercise L, divide the sentence in S plus V plus direct object plus sorry indirect object plus direct object ज़ाब के ज़े आपके आचेना देवार है? बाद कर्वाब कर्वाएंचे, चटन्या हुआए पल्टों को होग से subject बादी को होग से? प्ल्टों को होग से? वर, indirect object अने? लारिक ओप्जेक्ट फास्स सेंटेंच जो है दा लेडी गेव दा बैगर सम ख्लोज नेस तरी ये बिखारी ने थूडा कपड़ा आप्या वे कोणे बिखारी ने कपड़ा आप्या कोणे तो जेवाग एसु मणचे के दा लेडी ये दा लेडी छे एसु बनचे आपबलो समजेक्ट सु बनचा है समजेक्ट कृरिया गई ताइछे आपपाली गेव तो याँँ चे गेव छे एसु बनचे आपबलो वर वे श्त्त्री ये बिखारी ने शूँ आप्यू आपकी दो जवापसु मढ़े चे के some cloths, तो some cloths छे, एसु बन्से आपणो direct object, अने स्त्री ए, थोडात कपडा कोणे आपणे या कोणे, तो जवापसु मढ़े के the beggar, तो जवापसु मढ़े चे, एसु बन्से आपणो indirect object, सेकेंड चे, जावप रोट, हीस ब्रदर, अब लेटर, लेश, जावप दें तेना भाई ने पत्र लख्यो, और कोणे तेना भाई ने पत्र लख्यो, ते जावप दे, तो जावप एसु बन्से आपणों माटे subject, तो जवापसु मढ़े चे, लख्वानी, लेश, बन्से आप आब लेटर, तो लेटर चे एसु बन्से आपणों direct object, जावप दें पत्र कौने लख्यो, कोने? तो जवापसु मढ़े चे, his brother, तेना भाई ने, his brother, एसु बन्से, indirect object मारी बहेने मने केमरा मोकल हुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ एसो बन से आपको डार्रेक्ट अबजेक्ट मायी बहने रहें केमेरों, कोने मोकल यो कोने है नो जवाग्वस सु मनेचे माने युजनरे नी छे, एसो बन से आपको इनदार्रेक्ट अबजेक्ट फ़ाथ्फ चे लेंगलोडड सावन, बगास् टी जे जमीन नालपन छे य현ए मयमा नोने चा आपी कोणै मयमा नोने चा आपी? तो हे लान-Lord लान लाण रोट सुबंचे subject करीया इन्याक़ी चे अपफानी सर्करवानी तो वर्ब कई चे यहांतु sub जे लान रोट जमीन नालपन छे याने मयमा नोने शू आप्यू जमीन मल कोने चा, कौने आपी कोने, तो जवाब सो मासे तमने के गढ़ा, गेस्ट, तो गेस्ट ए आपला माटे सु बंचे, इंडारेक्ट ओबजेक्ट, And last one is, fifth, my mother gave the girl a glass of water, तो मारी ममी ए, छोकरी ने फानी नो ग्लास आप्यो, कोने ग्लास आप्यो, तो माई मदर, तो माई मदर सो बंचे, सब्जेक्ट, क्रिया के देचा माँ, अप्वानी एल्द वर्ब कई बंचे, गेव, मारी ममी ए, छोकरी ने शु आप्यो, शु थी प्रस साम, तुछोदर, जवाप्सु मदर चे, के, a glass of water, तो a glass of water, एशु बंचे, आपनो, direct object, हारी ममी ए, पाणी नो ग्लास, कोने आप्यो, कोने, जवाप्सु मदर चे, के, the girl, तो girl छे, एशु बंचे, आपनो, indirect object,